अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ दो बहुत रिफ़्रेशिंग से मॉकटेल्स बनाने वाली हूँ। ये मैंने बनाया है virgin mojito और ये watermelon mojito बनाया है। और एक छोटे से टॉप secret के साथ मैं आपको बताऊंगी, जिससे हमारे इन दोनों ड्रिंक्स के अंदर एक अलग सी रिफ़्रेशमेंट आ जाएगी। देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़े से लेमन कट किए हैं, थोड़े छोटे छोटे पीसेस में, और करीब एक लेमन से थोड़ा ज़्यादा मैंने डाला है, हाफ़ कप मैंने लिए हैं यहाँ पर watermelon के पीसेस। एक spoon powder sugar, one fourth spoon मैंने डाला है ब्लैक सॉल्ट। और ये ही है हमारा टॉप secret. आपको कोई भी पेपरमिंट वाला जो पोलो या रोलो वगैरह आता है वो लेना, उसका पाउडर बना लेना है। और वन फोर्थ स्पून मैंने या आधा छोटा चम्मच इसका डाला था। और अब डाला है मैंने पुदीना ढेर सारा अपने गार्डन का फ्रेश फ्रेश। और एक मटर ले लिया है, इसको अच्छे से हमें मड करना है। और आप किसी और बर्तन में भी इसको कर सकते हैं, ज़रूर नहीं ग्लास के अंदर ही करें, या मडलर आपके पास हो, बेलन ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, सिर्फ हमें इनकी कुटाई करनी है। और खूब सारी क्रश्ड आइस हमें डालनी है, आइस क्यूब हमें यहाँ पर नहीं डालनी है, क्योंकि आइस क्यूब्स बाद में पानी छोड़ती रहती हैं और उसकी जो टेस्ट है, उसका मज़ा है, वो थोड़ा सा कम होता चला जाता है। अब मैंने डाला है क्लब सोडा और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब दोबारा से मैं डाल रही हूँ इसके अंदर watermelon के पीसेस, पुदीना, और इस तरह से मैंने थोड़ा सा watermelon का एक पीस कट किया था डेकोरेट करने के लिए और वो लगा दिया है। अब आप देख सकते हैं कितना मज़े का रिफ़्रेशिंग सा लग रहा है। और मैं बना रही हूँ दूसरा वाला। ये virgin mojito है तो इसके अंदर थोड़े से लेमन के पीसेस और पाउडर शुगर थोड़ी ज़्यादा जाती है। दो स्पून मैंने डाली है, पुदीना डाला है, ब्लैक सॉल्ट वन फोर्थ स्पून और आधा छोटा चम्मच डाला है मैंने पेपरमिंट पाउडर का। देखिए होटल वगैरह में जो डालते हैं वो लोग तो पेपरमिंट का लिक्विड होता है उनके पास और शुगर सिरप होता है उनके पास, इसीलिए लगता है पता नहीं क्या डाल रहे हैं। इसके अलावा कोई चीज़ वो इसके अंदर नहीं डालते हैं। तो हम घर में बना रहे थे, सोचा सस्ता भी होना चाहिए और जो चीज़ हमें ईज़िली मिल जाए हमें उसी का इस्तेमाल करना चाहिए। एंड बिलीव मी गाइस, इतने मज़े के लगते हैं जब हम नींबू के ऊपर और ब्लैक सॉल्ट के ऊपर ये अपना क्लब सोडा ऐड करते हैं, वो एक्टिव होता है। बहुत मज़े का रिफ़्रेशिंग सा ये mocktail बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा हमारी इस रेसिपी को और आपको बिल्कुल भी फ़र्क नज़र नहीं आएगा टेस्ट में। मार्केट जैसा बिल्कुल ये mocktail बना है, बहुत रिफ़्रेशिंग है। आप इसको पीते एकदम फ्रेश फील करेंगे। उसकी वजह यही है कि हमने इसके अंदर पेपरमिंट पाउडर डाला है। एकदम अलग टेस्ट, एकदम अलग फ्लेवर इसके अंदर आ जाता है। रेसिपी पसंद आई है प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा हमारी इस रेसिपी को। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।